ये कहानी मैनूवल नाम के लड़के की है, जिसे अपने माता-पिता के तलाख की वजह से अपने एक रिष्टेदारों के साथ रहना पड़ता है। मैनूवल तीन महीने के लिए स्पेन के दूसरे शहर में अपने चाचा हुवान के घर रहने के लिए आया था, मगर उसे स्टेशन पर काफी टाइम इंतजार करना पड़ता है। मैनूवल तीन महीनों के लिए अलग-अलग घरों में रहना होगा। माने लेके जाता है, जहां शान्ती के माहौल में हुवान उन दोनों को पेंटिंग सिखाने लगा। वो अजीब सा आदमी अपने आपको भगवान कहता है और हुवान के कहने पर मैनूवल ने उसे खाने के लिए उसे एक सेब देता है। फिर भी उसकी अजीब सी बातें खत्म नहीं हुई और वो फिर से कहने लगा कि मैं गायब होकर दिखा सकता हूँ ऐसे ही अजीबो गरीब हरकते करके चला गया। और फिर हमें अगले सिन में दिखाया जाता है। ये वो दोनों हर समय एक दूसरे के साथ रहते थे। इसी बीच फुना सांटा को लगता है कि मैंनूवल खुश नहीं है, उसे बेहतर महसूस कराने के लिए अपना लाली पाप चाटने के लिए दे देती है। और कहती है, मैं तुमसे कभी भी अलग नहीं रह सकती हूँ। उस दिन मैंनूवल को एक राज की बात बताती है। जिसे वह जानकर हैरान हो गया, फुना सांटा ने बताया कि उनके चाचा फार्लैंडू असल में गे है। ये बात कोई नहीं जानता। हुवन के घर रहने के बाद अगले महीने मैंनूवल फार्लैंडू के साथ रहने लगा और उनकी बैकरी का काम समझने लगा। हुवन की तरह फार्लैंडू एक कलाकार है और जाइलो बजाया करता है। जाइलो फोन बजाते देख मैंनूवल को म्यूजिक का जादू सवार हो जाता है। फार्लैंडू ने बताया कि जीनियस बनने के लिए कुछ सालों तक महनत करनी पड़ती है। अगर एक दिन भी महनत में कोई कमी रह जाएगी तो म्यूजिक हमारा साथ छोड़ देती है। फार्लैंडू का अफेयर उसके एसिस्टन्ट पेलू के साथ चल रहा था और ये बात मैनूवल जानता था। फार्लैंडू की पतनी बी एड्रिस इस बात से नाराज थी। उसका पती काम पे ध्यान नहीं देता है। पर फार्लैंडू का कहना था कि ये काम उसे खुशी नहीं देता। सिर्फ पेलू से खुशी मिलती है। एक दिन उसका एसिस्टंट पेलू ने बताया कि मेरी शादी होने वाली है। इसलिए फार्लैंडू को छोड़ना होगा। उन दोनों के बीच हो रही सारी बाते मैनूवल और फुनसानता सुन रहे थे। पेलू के जाने से लैंडू का दिल तूट जाता है और अपनी जान देने की कोशिश की। पर वो ऐसा कर नहीं पाया। उस साम जब मैनूवल बी अड्रिस के कमरे में आया तो उससे पूछने लगी की बी अड्रिस उसे खूब सूरत लगती है। या नहीं मैनूवल से अजीब और गरीब बाते पूछने लगती है। तब मैनूवल ने फारालैंडू और पेलू के बारे में उसे बता देता है। मैनूवल एक नई दुनिया देख रहा था और इस दुनिया में उसे पुनसानता के साथ खुशी मिल रही थी। उस दिन अचानक उन्हें दो अंजान लोगों को छट पर आते देखा तब फुनसांता ने बताया कि वो अमेलियो की बेटी लोली और उसका बॉइफरेंड है जो गाजा लेकर वहां से भागा है फुनसांता को तब कुछ नजर आया और वो कहने लगी कि मेरे घर में कुछ गलत हो रहा है घर की ओर जाने पर उन्हें पता चला कि फारालांदू की मौत हो गई है हर कोई परेसान था मगर उन सबसे ज्यादा परेशान बी एड्रेस थी उसने बताया कि अचानक से जमीन पर गिर पड़े और उसकी मौत ही गई हुवान और उसके बड़े भाई अमेलियो ने फारालांदू को जमीन पर बेहोस देखा उन्हें समझ आया गया कि दिल का दोरा पड़ा है सही समय पर अमेलियो उसे बचाने में कामियाब हो जाता है उस दिन के बाद मैनुवल अमेलियो के घर में रहने लगा अमेलियो की बहन मारगरीटा मैनुवल को पढ़ाने लगी पर मैनुवल उसे और अमेलियो की पतनी लूला को परेशान करता रहा एक दिन मैनुवल के पिता अंटोनियो का फोन आता है और मैनुवल को पता चला कि अब वो इटली में रहते हैं मैनुवल अपने पिता को बताया कि मारगरीटा हर वक्त उन पर नजर रखती है इसी लिए वो परिशान होने लगा है और घर आना चाहता है मैनुवल ने फुनसान्ता को बताया कि जल्द ही उसके पिता उसको लेने आने आने वाले है ये सुनकर फुनसान्ता निरास हो जाती है मैनुवल और फुनसान्ता एक दूसरे से शादी करना चाहते हैं पर वो जानते है कि दो कजंस एक दूसरे से साधी नहीं कर सकते है। Umelio के घर में एक कमरा था जहां जाने की किसी को इजासत नहीं था, मगर Manowal उस कमरे में चला गया और उसे पता चला की ये कमरा असल में Umelio का क्लिनिक है। अमेलियो उसे क्लिनिक में देख कर खुश हुआ और अपने दूसरे भाईयों की तरह वो भी मैनुवल को अपने काम के बारे में बताने लगा। अमेलियो एक आँखों का डॉक्टर था जो मैनुवल को आँखों में छुपी खुबसूरती को दिखाने लगा। कुछ समय बाद मारगरीटा उन पर नजर रखने लगी और उन बच्चों पर चिलाने लगी क्योंकि उसने उन दोनों को उस कमरे में आने से रोका था और अमेलियो से कहने लगी कि उनके पिता यानि की मैनुवल के दादा अंटोनियो से बात करने की जिद्ध कर रहे हैं क्यों उन्हें मैनुवल को अपने पिता के पास भेज देता है। मैनुवल के दादा कहने लगे कि दुनिया खत्म होने वाली है। और इसलिए दुनिया खत्म होने से पहले दुनिया देख लेनी चाहिए। फुनसानता के अलावा किसी को भी मैनुवल के दादा की बाते समझ नहीं आती थी और फिर ये कहने लगे घर में कई सारे राज है और वो सारे राज परिवार को सर्मिंदा करती है और वो अपन खूद का राज बताने वाले थे पर इन्होंने बताते हुए अपनी बात बताना भूल जाते है जब उन्हें अपनी बात याद आती है तो उन्होंने बता जहाना है जहाँ वो सुकून की सांसे ले पाए। यही कहकर वो सो गए। कुछ देर बाद मैनुवल लॉडी अध समय विताने लगा। और वो ये सोचने लगा कि लोली खूबसूरत दिखने के लिए अपने चेहरे को पेंट क्यों कर रही है। जब मैनुवल उसे उसके बाइफरेंट चूतियां है। इस बीच मैनुवल मागरिटा को अजीब सी बाते करते हुए देखने लगता है और मागरिटा से पूछता है, वो सब को बताने لगी की वो भगवान से बाते करती है। अमेलियो उसकी बाते सुनता है तो वो नाराज होने लगता है। और उसक अपना आपा खो बैठा। अमेलियो को इस तरह देखकर मैनुवल बुरी तरह डर गया। पर लोली ने समझाया कि उसके पिता कभी कभार चुतियों वाली हरकत कर बैठते हैं। मैनुवल इस अजीब से परिवार के। पागलपन का हिस्सा बनने लगा था। मगर ये पागलपन उन लोगों के लिए आम बात थी। वो सब ऐसे बरताव करने लगे थे जैसे वहाँ कुछ हुआ ही नहीं है। और अचानक अमेलियो के पिता उन्हें अकेले पन के बारे में कविता सुनाने लगे। वो कविता उन्होंने मैनुवल के पिता अन्टोनियो के लिए लिखी थी। और कविता अमेलियो को अपने सामने देख कर उन्होंने बताया कि वो यहाँ उसके आने का इंतजार कर रहे थे। अल्जाइमर रोग की वजह से वो सब कुछ भूलने लगे और वो अपने घर का रास्ता भटक गए। इसलिए उस पार्क में आकर बैठ गए। फुनसान्ता ने कहा वो जानती थी कि उसके दादा पेड़ पक्षियों से प्यार करते हैं। इसलिए वो समझ गई थी कि वो इसी जगह उन्हें मिल जाएगे। उस वक्त मैनुवल के दादा ने कहा वो समुंदर देखना चाहते हैं। क्योंकि वो सुकून की सास वही ले पाएंगे और मौत की बाते फिर से करने लगे। मगर अमेलियों ने कहा, जब तक मैं जिन्दा हूँ, मैं अपने पिता को मारने नहीं दूँगा। अमेलियों ने वादा किया, उन्हें समुंदर के पास ले जाएगा। और ये सुनकर वो बहुत खुश हुए। घर जाते हुए अमेलियों के पिता एक और कहानी सुनाने लगे। और ये कहानी सुनते सुनते, ये सब लोग घर पहुँच गए। और उस दोपहर उनकी समुंदर देखने की खुआश पूरी हुई और मैनुवल अपने पूरे परिवार के साथ बीच पर गया। और पहली बार परिवार वाले बहुत खुश थे और उन सब को देखकर फुनसानता के दादा को सुकून मिल गया। सालों की सुकून की सांसे लेने की खुआश पूरी हुई और आखरी खुआश पूरी होते ही उसी बीच पर मैनुवल के दादा की मौत हो गई। उस पूरे परिवार की तरह मैनुवल भी दादा की मौत की वजह से दुखी था पर उस वक्त अंतिम संसकार पर मैनुवल के माता-पिता भी आ गई थे और तब मैनुवल को एहसास हुआ उसके माता-पिता के अनेक बाद उसका और फुनसानता का रिष्टा हमेशा के लिए खत्म होने वाला है वो आखरी दिन था जब उन दोनों ने एक दूसरे को देखा क्योंकि अंतिम संसकार के बाद मैनुवल अपने माता पिता के साथ अपने घर लोड़ गया और मूवी यही पर समाप्त हो जाती है